वेलकम टू सारीका कीचन रेसिपी आज मैं सुझी से बहुत ही टेस्टी और हिल्दी नास्ता की रेसिपी लेकर आई हूँ तो चलिए टेस्टी और हिल्दी नास्ता बनाना सुरू करते है इसे बनाने के लिए हमें चाहिए सुजी यानी की रवा तो वे एक काटोरी रवा ले लिए हूँ अगर दही खटा है तो दही थोड़ा कम ले मैं ताजा दही यूजकी हूँ इसलिए आधा काटोरी लिए है अद्ध दही और सुजी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है अब इसमें उसी कटोरी से थोड़ा सा पानी डाल दे रहे हैं तो पानी आधा कटोरी से थोड़ा ज्यादा है अब इससे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है दही और सूजी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है तो मैं ले रही हूँ एक आलू आलू को हमें कदुकस कर लेना है आलू को पानी में कदुकस करेंगे जिससे आलू काला नहीं पड़ेगा अगर बिना पानी का कदुकस करेंगे तो आलू काला पड़ जाएगा इसलिए मैं पानी में आलू को कदुकस कर ले रही हूँ अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे बेल आइकन को प्रेस कर दे जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे आलू अब कदुकस हो गया है तो आलू को हमें धो लेना है देखिए अच्छी तरह से धो दिये है और इसका पानी निकाल दिये थे अब सुझी का गोल में हमें कदुकस की आलू डाल देना है और फाइन चॉप किया हुआ गाजर फाइन चॉप किया हुआ प्याज और इसमें स्वीट कॉन डाल दिये हैं अगर आपके पास है तो डाले यह ओफ्शनल है सिमला मिर्च भी डाल दिये हैं इसे हेल्दी बनाना है इसलिए इसमें यह सब डाल दे रहे हैं और हरी मिर्च अगर आपके पास कोई भी सबजी नहीं तो सिर्फ आलू डाल कर भी बना सकते हैं अगर आपके पास जो भी सब्जी हो वही डाल दें अब इसमें नमक डाल देना है अपने टेस्ट के अनुसर आधा चमच खड़ा जीरा कि ठोड़ा सा काली मिर्च पाउडर एक चमच पिसी हुई चीनी और एकदम थोड़ा सा खाने वाला सोड़ा एकदम थोड़ा सा डालना है अब इन सबको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इस तरह से नास्ता बनाएंगे तो नास्ता बहुत ही टेस्टी बनेगा और हेल्दी भी बनेगा गर्मी में हमें कभी-कभी एक गिदम लगता है कि क्या बनाए नहीं बनाए समझ नहीं आता है तो आप इसे बना सकते हैं बहुत हिल्दी और टेस्टी भी है तो इसे एक बार ट्राय जरूर करें आपको बार-बार बनाने का मन करेगा तो सब्जीयों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिए है इससे अब 15 मिनेट छोड़ देंगे जिससे सुझी अच्छी तरह से फूल जाएगा तो 15 मिनेट बाद मिलते हैं 15 मिनेट बाद सुझी अच्छी तरह से फूल गया है तो चलिए इसे बना लेते हैं तवा को अच्छी तरह से गर्म कर लिए हैं और इसमें घी डाल देंगे आप तेल सी भी बना सकते हैं मैं इसे घी से बना रही हूँ क्योंकि इसे हिल्दी बना रहे हैं तो इसमें मैं 3-4 चम्मच घी डाल दी हूँ और घी को पूरे तवा में फैला लेना है घी को बरश से फैला ले रहे हैं अब इसमें एक एक बड़ा चम्मच डाल देना है इसमें मैं 4-5 डाल दूँगी एक बार में तरह से बनाएंगे तो नास्ता बहुत जल्दी बन जाएगा तो मैं एक बार में 5 डाल दे रही हूँ इसके उपर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे तो सारे नास्ता को ऊपर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर छिड़क दे रहे हैं एक कटोरी सुझी में पूरे परिवार के लिए नास्ता बनकर तयार हो जाता है इसे थोड़ा देर कुखोने दे लगबग एक मिनट एक मिनट में ही एक साइड ये पक जाएगा तो एक मिनट बाद इसे पलट ले रहे हैं एक तरफ अच्छी तरफ से ये कुक हो गया है तो सारे नास्ता को इसी तरफ से पलट ले रहे हैं ये नास्ता बहुत जल्दी बन जाता है और बच्चों को बहुत पसंद है और हिल्दी भी है इस नास्ता को आप बच्चों को टिफिन में दे सकते हैं इसे आप साम में चाय के साथ भी बना सकते हैं या तो सुबह ब्रेक फास्ट में भी बना सकते हैं बहुत ही पसंद आएगा शारे रास्टा को मैं पलट ली हूँ तो इसे दूसरे चैट से कॉक्खश होंने दे दूसरे चैट भी बहुत जल्दी कॉक्खो जाता है दूसरे सैड भी एकुक हो गया है तो इसे हमें पलेट लेना है देखिए दूसरे सैड भी कितना अच्छा कलर आया है आप ट्राइ करके जोड़ बताईएगा आपको इसी रेस्पी कैसी लेगी तो सारे नास्ता को इसी तरह से बना ले यह दोनों तरफ से कुक हो गया है तिसे मैं निकाल ले रही हूँ तो आपको इस पी कैसी लगी कॉमेंट करके बताएगा अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें टोमैटो केचप के साथ गर्मा गर्म सर्व करें करें तो आपको लूलें लाइक तो आपको अजया खाना टोम गर्मा जर्मा खाना करें इसे शORचिते लगी हो हूँ